नमस्कार दोस्तों, free dish repair YouTube channel में आपका स्वागत है। मैं हूं सीताराम। दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कि जो आप ये बोल्ट और पैच देख रहे हो दोस्तों, इन बोल्ट और पैचों को दोस्तों हम लगाने के लिए काफ़ी मेहनत करनी पड़ती है, पाने या पेचकस की आवश्यकता होती है। लेकिन हाँ दोस्तों, आज हम आपको जो बोल्ट और ये पैच कसने के सही जुगाड़ बता रहे हैं, जिनकी सहायता से दोस्तों आप बहुत जल्दी पैचिंग कर सकते हो। क्योंकि दोस्तों वो जो Tools होते हैं वो Tools आप ड्रिल मशीन में लगाकर इन्हें बहुत जल्दी कर सकते हो, क्योंकि अगर आपको जल्दी कसेंगे तो आपका समय बचेगा। और सभी प्रकार के जो बोल्ट है, ये पैच आप देख रहे हो, इनको सही तरीके से कसने का जो जुगाड़ है ड्रिल मशीन का, वो मैं इस, इस वीडियो में आपको पूरा बता रहा हूँ। तो वीडियो दोस्तों आप पूरा देखें ताकि आपको पता चले कि कौन-कौन से औजार आपके लिए अच्छे हैं। ये देखिए दोस्तों, सबसे पहले यहाँ जो ब्लैक कलर का छोटा पैच होता है, इसमें फोरहेड का पैच से आप कसते हो। इसकी जगह दोस्तों आप जो तापड़िया का जो मैंने आपको ये दिखा रहा हूँ, ये दोनों तरफ फोरहेड है और ये वाला जो आप bit है ना, आपकी ड्रिल मशीन पर लगा के आप आसानी से कस सकते हो। ये बड़ी साइज़ में भी आता है दोस्तों, छोटी साइज़ में भी आता है, लेकिन दोस्तों मैंने यहाँ बड़ी साइज़ का लिया है ताकि दोस्तों लगाने में थोड़ा आसानी रहेगा और ये पूरा पेचकस का काम करता है। दोस्तों ये जुगाड़ आपका ड्रिल मशीन में काम करेगा, हाथ से नहीं करेगा। अगर आप इसमें ड्रिल मशीन में लगा के टाइट करोगे तो दोस्तों ये बोल्ट आराम से मशीन से टाइट हो जाएंगे और मशीन से ही खुल जाते हैं। अगर आपको मोटे बोल्ट लेने हैं तो दोस्तों मोटे बोल्ट भी दोस्तों इस तरह से आप लगा सकते हो, क्योंकि मशीन से टाइट करने में आपका काफ़ी समय बचेगा। और सभी तरह के जो दोस्तों फोरहेड के जो पेचकस वाले बोल्ट होते हैं, पैच होते हैं, उन्हें आप आराम से आसानी से फिटिंग कर सकते हो, चाहे लकड़ी के बोर्ड में, चाहे आप दीवार में, कैसे भी करके इन इस तरह से आप छोटे बड़े पैच जो फोरहेड पेचकस के कसने वाले हैं, इन्हें आप आसानी से फिटिंग कर सकते हो ड्रिल मशीन से। अब इसके बाद में यहाँ दोस्तों ये Tools है, यहाँ आप Tools देख रहे हो दोस्तों, ये एम एम है, ये टेन एम एम का है, जो आपको ड्रिल मशीन में लगाने के लगाने के बाद में अगर आपको जो डिस्क के बोल्ट होते हैं या और भी जो दस एम एम के जो कसने वाले बोल्ट होते हैं, उन्हें आप आराम से इसकी सहायता से लगा सकते हो। ये जुगाड़ दोस्तों ड्रिल मशीन में लगता है और ड्रिल मशीन में लगने के बाद में आप इसे दस एम एम के जो बोल्ट है इस टाइप के, इन्हें आप आराम से आसानी से मशीन से टाइट कर सकते हो, क्योंकि अगर इससे आप पाने से टाइट करोगे तो काफ़ी समय लगेगा। और ये जुगाड़ है, इसमें मैग्नेट है और ये दस एम एम का है, ये सिक्स एम एम का भी आता है, पाँच एम एम का भी आता है दोस्तों, और बारह एम एम का भी आता है। तो अधिकतर दोस्तों आपका दस एम एम का काम में आता है। तो दस एम एम का ये डिस्क के नट बोल्ट कसने में ये जुगाड़ काम में आता है। तो इसमें आप आराम से आसानी से एल ई डी या एल सी डी या डिश टी वी जो भी लगाते हो, इस जुगाड़ से आप लगा सकते हो। तो दोस्तों ये दोनों ही जुगाड़ आपके बहुत अच्छे काम के हैं। ये दोस्तों दोनों ही जुगाड़ आपके हैमर मशीन में नहीं लगेगा, केवल ड्रिल मशीन में ही लगेगा। तो इसलिए दोस्तों मैंने आपके लिए वीडियो बनाया है। तो उम्मीद करता हूँ कि दोस्तों मेरा ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। इस वीडियो को आप दोस्तों के साथ share करें, लाइक करें, दोस्तों चैनल को subscribe करना जरूर ना भूलें ताकि आने वाली वीडियो और अपडेट की जानकारी मिले।